Last वाले एपिसोड में आप लोगों ने देखा कि सुपरमैन की फाइट होती है डेविल सुपरमैन के साथ, जिसमें हमारा जो है सुपरमैन जीत जाता है और फिर सुपरमैन उसे बोलता है कि तुम जाकर HELL LORD को बताओ कि तुम्हारा जो DEVIL GOD है वो हमारे कब्जे में है। अगर तुमको DEVIL GOD चाहिए तो हमारा SHINCHAN लौटाना होगा और मिलना उसी जगह पर है जहाँ पर SHINCHAN और DEVIL GOD और HELL LORD पहली बार मिले थे। तो HELL LORD चला जाता है उस जगह पर जहाँ पर FRANKLIN और HELL LORD पहली बार मिले थे और वहाँ पर FRANKLIN और HELL LORD की काफ़ी तगड़ी फ्लाइट होती है और लेकिन एंड रिजल्ट HELL LORD धोखे से जो है FRANKLIN को कैद कर लेता है अपने पिंजरे में। अब देखना यह है आगे क्या होने वाला है।
हा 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 हा, तुमको तो मैंने बड़ी आसानी से बेवकूफ बना दिया FRANKLIN। तुम तो बड़े बेवकूफ निकले, तुमको लगा कि मैं भाग गया। अरे तुम बड़े कच्चे खिलाड़ी हो FRANKLIN, इस खेल में मैं पुराना शिकारी हूँ और मैं कभी भागता नहीं हूँ मैदान छोड़ के।
भले ही तुम मैदान छोड़ के न जाते हो लेकिन हो तो तुम कायर ही। तुमने मेरे ऊपर पीछे से वार किया, अगर दम होता तो सामने से वार करते और मुझे हरा कर दिखाते, लेकिन तुमने मुझ पर पीछे से वार किया।
अरे मैं तो डेविल हूँ, मेरा काम होता है बंदे को हराना, आगे से हो या पीछे से, मुझे बस बंदे को हराने से मतलब है। ये तुम्हारे जैसे हारे हुए को क्या पता जीतना किसे कहते हैं।
तो मेरी बात ध्यान से सुनना है लॉर्ड, मेरी टीम में अब तक उन लोगों को पता चल चुका होगा कि यहाँ पर FRANKLIN के साथ धोखा हुआ है और वो अब कभी भी किसी भी वक्त मुझे बचाने के लिए आएँगे और फिर तुम्हारी खैर नहीं होने वाली है। ये ये बात याद रखना मेरी HELL LORD।
हा हा हा, मुझे पता है तुम्हारे टीम कितने पानी में है और कितने जमीन पे। तुम्हारी टीम में एक ही बंदा है, मतलब दो बंदे हैं जो मुझसे टक्कर ले सकते हैं, एक तो खुद LUCIFER और एक GOJO SATORU। लेकिन ये लोग मुझसे लड़ने मुश्किल ही आएंगे, अब तुम ही देख लो कौन आएगा।
हाँ, वो लोग ज़रूर आएंगे मुझे बचाने के लिए और तब तुम मुंह की खाने वाले हो HELL LORD। और हाँ, ये बात याद रखना तुम, हमेशा अच्छाई की जीत होती है। बुराई ने अच्छाई के आगे हमेशा घुटने टेके हैं और इस बार भी हमारी ये अच्छाई तुम्हें घुटने टेकने पर मजबूर कर देगी। देख लेना HELL LORD तुम।
हा हा हा, तुम ये कैसे बच्चों जैसी बातें कर रहे हो, लेकिन मैंने तुमसे वादा किया था कि तुम मुझे DEVIL GOD लौटाओगे तो मैं तुम्हें SHINCHAN लौटाऊंगा, लेकिन मैंने तुमसे कभी भी ये वादा नहीं किया कि मैं तुम्हें जाने दूंगा। तो मैं अपने वादे का बिल्कुल पक्का हूँ। मैं SHINCHAN को तो यहाँ से जाने दूंगा, लेकिन तुमको नहीं जाने दूंगा। अब तुम सोच लो, मैं तुमको जाने दूं या SHINCHAN को, ये फैसला तुम्हारा है।
मैं चाहता हूँ कि मेरे भाई SHINCHAN को तुम छोड़ दो। और SHINCHAN, ये बात याद रखना, तुमको यहाँ से सीधा जाना है हेवन में और उनको बताना है इस जगह के बारे में और फिर वो लोग यहाँ पर आ जाएँगे मुझे बचाने के लिए। आयला भैया, मैं उनको ज़रूर बचाऊँगा। पहले मैं यहाँ से निकल जाऊँ भैया, फिर मैं आपको भी निकलवाने का बंदोबस्त कर लेता हूँ।
हा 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 मुझे पता था कि तुम SHINCHAN को ही छुड़वाने की कोशिश करोगे तो लो, मैंने SHINCHAN को छोड़ दिया। SHINCHAN, जी लो अब अपनी ज़िंदगी। अब तुम्हारे और मेरे बीच में कोई नहीं आएगा मतलब मैं तुम्हें कभी भी नहीं पकड़ूँगा।
आयला, मैं वहाँ से बच के निकल आया FRANKLIN भैया की बदौलत, लेकिन FRANKLIN भैया अब काफ़ी ज़्यादा बड़ी मुश्किल में हैं, मुझको उन्हें बचाना होगा। मैं कर भी तो कुछ नहीं सकता, एक काम कर सकता हूँ बस सिर्फ मैं, कि मैं यहाँ से सीधा की सीधा HEAVEN ARMY में चले जाऊँ और HEAVEN ARMY को सब कुछ बता दूँ। यही सही रहेगा, मुझे हेवन में जाना चाहिए और उन लोगों को सब कुछ बताना चाहिए। फिर वो लोग मेरे FRANKLIN भैया की हेल्प ज़रूर करेंगे और मेरे FRANKLIN भैया को ज़रूर से बचाने आएँगे। तो जल्दी चलता हूँ मैं और उनको बताता हूँ आखिर FRANKLIN भैया को किस जगह पर किडनैप किया है उस HELL LORD के बच्चे ने। और हाँ, उनको ये भी बताऊँगा कि उन्होंने पीछे से मारा, तब वो गिर गए अंदर पिंजरे में। ये सब बताऊँगा मैं उनको। चलता हूँ जल्दी से। गाइज, अगर आप चाहते हो कि FRANKLIN भैया छूट जाए तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक कर लो।
अरे SHINCHAN, तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? तुम तो FRANKLIN के साथ आने वाले थे ना? हमारी डील हुई थी उस HELL LORD के साथ, हम DEVIL GOD लौटाएँगे, बदले में वो SHINCHAN को लौटाएगा।
अरे LUCIFER भैया, उसने मुझे तो लौटा दिया, लेकिन फिर उसके बाद वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा फाइट भी हुई थी। वहाँ पर DEVIL GOD को जब लौटाया उसके बाद बहुत ही तगड़ी फाइट हुई थी FRANKLIN भैया और HELL LORD के बीच, जिसमें अपना FRANKLIN जीत ही गया था। लेकिन HELL LORD फिर पीछे से आया और उसने FRANKLIN की पीठ पर बहुत ही जोर की लात मारी, जिससे जो है अपना FRANKLIN भैया सीधे की सीधे पिंजरे में आ गया। और उस पिंजरे में अंदर से बाहर तो जा सकते हैं, मतलब बाहर से अंदर तो आ सकते हैं, लेकिन अंदर से बाहर नहीं जा सकते। इस चक्कर में अपना FRANKLIN भैया वहीं पर ही फंस गया और HELL LORD ने मुझे आज़ाद कर दिया उसके वादे के मुताबिक।
अच्छा, ऐसी बात हुई क्या वहाँ पर? ये तो बहुत ही तगड़ी रोमांचक फाइट देखने को मिली होगी तुमको।
तो HELL GOD, तुम जाओगे क्या HELL LORD से फाइट लेने के लिए? मुझको तुम काफ़ी ज़्यादा कैपेबल लगते हो। मुझे लगता है कि तुम मुझसे फाइट ले सकते हो और जीत भी सकते हो। देखते हैं क्या तुम जीत पाओगे उससे। क्या कहते हो तुम इस बारे में?
अरे लूसीफर, मैं उससे कभी नहीं जीत सकता, वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। मुझसे ज़्यादा पावरफुल तो लूसीफर तुम ही हो। तुम क्यों नहीं जाते वहाँ पर? तुम क्या सोच रहे हो? तुम काफ़ी ज़्यादा पावरफुल हो, तुम उसे हरा सकते हो। अगर तुम नहीं जा सकते तो गोजो को ही भेज दो, और नहीं तो।
हाँ, तुमने एकदम सही कहा, मैं काफ़ी ज़्यादा पावरफुल हूँ, लेकिन मेरे विंग्स में अभी जो है बहुत ही ज़्यादा जो है पंख झड़ रहे हैं, जिसके कारण मैं उसे उस तरह की फाइट नहीं ले पाऊँगा और मैं हार जाऊँगा। तो गोजो एक काम करो, तुम क्यों नहीं चले जाते उसे हराने के लिए?
मैं तो जाने के लिए कब से रेडी हूँ, मुझसे किसी ने पूछा ही नहीं कि तुम Franklin को बचा सकते हो क्या। अब तुमने मुझसे पूछ ही लिया है तो मैं वहाँ पर जाऊँगा। और हाँ, तुमको तो पता है मैं कितना ज़्यादा पावरफुल हूँ, लेकिन मेरे भी कुछ उसूल है, मैं कभी पीठ पर हमला नहीं करता, तो शायद मैं हार जाऊँ। लेकिन तुम याद रखना, अगर मैं आधे घंटे में नहीं आया तो तुम अपने HEAVEN LORD को यहाँ पर बुला लेना और फिर HEAVEN LORD के साथ जाना उस जो है HELL LORD को हराने के लिए। समझ गए ना?
हाँ, मैं बिल्कुल ऐसा ही करूँगा। अगर तुम आधे घंटे में नहीं आए तो मैं जाऊँगा, HEAVEN LORD को ये सारी बातें बताऊँगा और फिर हम उसको हराने के लिए आ जाएँगे HELL LORD को।
अच्छा तो लूसीफर, मुझे यहाँ से चलना चाहिए। Franklin भी काफ़ी ज़्यादा परेशान हो रहा होगा, आखिर पता नहीं क्या हाल हो रहा होगा अपने Franklin का। फटाफट जाता हूँ और उसको वहाँ से छुड़ाता हूँ। मुझको पता है कि मेरी फाइट होने वाली है अब HELL LORD से, और HELL LORD कोई मामूली शिकार नहीं है। उसे मारने के लिए मुझे अपने आप की सारी शक्तियाँ यूज लेनी होंगी। कहाँ है वो HELL LORD? HELL LORD, लो मैं आ गया। तुमको मेरा ही इंतज़ार होगा ना, अब मैं आ गया। तो शुरू करें क्या फाइट? तुमको फाइट की बहुत ही लगी रहती है ना HELL LORD?
हा हा हा, मुझे नहीं लगा था कि तुम कभी यहाँ पर आओगे Franklin को बचाने के लिए, लेकिन अब तुम आ तो गए हो, लेकिन यहाँ से कभी वापस नहीं जा पाओगे। गोजो सातोरू, तुम जानते हो ना, तुम्हारा एक स्टूडेंट जिसका नाम यूजी इटाडोरी है, वो मेरे कब्जे में है। वो बात तो तुमको याद होगी ना।
उस स्टूडेंट की बात कर रहे हो, यूजी इटाडोरी, वो अब डेविल बन चुका है। उसका नाम भी चेंज हो चुका है क्योंकि वो सुकुमा का वेसल था, सुकुना का, तो वो अब एक डेविल है और वो पूरी तरीके से सुकुना में ट्रांसफॉर्म हो चुका है। और वो याद रखना तुमसे कई गुना ज़्यादा शक्तिशाली होने वाला है और तुम्हारा अधिकार तुमसे ही छीन लेगा है लॉर्ड।
ऐसा कहने की तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई गोजो सातोरू? वो भले ही कितना ही पावरफुल हो, लेकिन मुझसे पावरफुल मैं उसे कभी नहीं बनने दूँगा। अगर उसने कोशिश भी की तो वो भी मारा जाएगा, जिस तरह से मैंने तुम्हारे कुछ दोस्तों को मरवाया था, जिसमें हल्क और दिथोर भी था। लेकिन आज मैं तुमको मारूँगा, क्योंकि तुमने अपने आपे से बाहर बात कह दी कि सुकूना मुझे मार देगा। ये इम्पॉसिबल है, ऐसा होने ही नहीं दूँगा मैं। आज मैं पहले तुम्हें मारूँगा। हा, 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 लगता है तुम तो बहुत ही कच्चे खिलाड़ी हो। तुम्हारा खून तो ऐसे निकल रहा है जैसे भरे मटके से पानी। ये देखो कहाँ गए मेरे बच्चे, गोजो सातोरू कहाँ हो? अब तुम बचने वाले नहीं। ये पड़ी तुम्हारी लाश। लगता है तुम्हारे मटके का पानी, आई मीन टू से तुम्हारा खून खत्म हो चुका है। और अब, अरे ये क्या, तुम कैसे खड़े हो गए वापस से? तुम तो नीचे पड़े हुए हो ना।
तुम चाहे जो भी कर लो, लेकिन मुझे मारना इतना आसान नहीं है। मैं एक टाइम पर अपने मल्टीपल रूप ले सकता हूँ, जिससे मुझे हराना लगभग इम्पॉसिबल हो जाता है। ये बात तुम भूल गए थे ना? और और ये मत भूलो, यूजी इटाडोरी मेरा चेला है। अगर वो डेविल बनता है तो वो तुम्हारे को तो सबसे पहले मारने वाला है, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा शातिर खोपड़ी है। उसे पसंद नहीं कि कोई उससे पावरफुल बने, इसीलिए वो सबसे पहले तुम्हें मारेगा। फिलहाल अभी मेरी बारी है तुम्हें मारने की, लेकिन देखते हैं आज मैं तुम्हें मार पाता भी हूँ क्या। लो, लगता है तुम्हारा खेल खत्म हो चुका है। अरे तुम तो वापस से जिंदा हो गए।
हा हा हा, लगता है तुम मुझे कुछ कच्चा खिलाड़ी समझ रहे हो। ये मत भूलो, मैं है लॉर्ड हूँ और अभी तक लॉस सैंटोस में मुझसे ज्यादा ताकतवर कोई भी डेविल नहीं है। कोई भी शैतान मेरी मुकाबले नहीं कुछ कर सकता है। आज मैं यहाँ पर खून की नदियाँ बहा दूँगा तुम्हारी। तुम्हारे अंदर खून है यार, काफी ज्यादा खून है तुम्हारे अंदर। तुम्हारी खून की तो मैंने नदियाँ बहा दी है।
अरे ये क्या ये क्या हो गया?
जब मैं किसी डेविल को पकड़ता हूँ ना तो उसका यही सवाल है, होता है कि ये क्या हो गया। अब मैं तुम्हारी खून की नदियाँ बहाने वाला हूँ। जिस तरह तुमने मेरी खून की नदियाँ बहाई थी, ठीक उसी तरीके से मैं तुम्हारी खून की भी नदियाँ बहाऊँगा। इसमें तो काफ़ी ज़्यादा मज़ा आ रहा है मुझको। और तुम आज तो तुम्हारी खून की नदियाँ इतनी होंगी कि तुम में अंदर खून ही नहीं बचेगा। ये लो, तुम तो अधमरे से हो गए हो हेल लॉर्ड। अब तुम ज़िंदा नहीं बचने वाले, तुमको मैं उसी पिंजरे में कैद कर दूँगा। चलो तुम मेरे साथ। अरे यार, ये कहाँ रह गया अपना हेल लॉर्ड? मेरे हत्ते से छूट गया है ये तो। दोबारा से पकड़ के लेके आता हूँ इसको और फिर इसको ठिकाने लगाता हूँ मैं। ये ले हेल लॉर्ड के बच्चे, तुमने मेरे दोस्तों को परेशान किया था। अरे ये कौन सा अटैक कर दिया तुमने? हेल लॉर्ड, मेरी तो यहाँ पर खटी खटी हो गई है।
हा हा हा, ये था मेरा इन्फिनिटी वर्ल्ड अटैक। इससे बचना किसी के बस की बात नहीं है, यहाँ तक कि मेरे भी। इससे मुझे भी चोट लगी है और मैं काफ़ी देर बाद ही रिकवर कर पाऊँगा, लेकिन तुम्हारी शक्तियाँ काफ़ी ज़्यादा कम हो चुकी है इस अटैक के कारण।
मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, मेरी शक्तियाँ चाहे कितनी भी कम क्यों ना हो जाए, लेकिन मैं अपने दोस्तों का साथ कभी नहीं छोड़ूँगा। अब तुम बहुत ही ज़्यादा दूर जा चुके हो, इतने में मैं अपनी दोस्त Franklin को वापस से निकाल लूँगा और यहाँ से हम दोनों चले जाएँगे। उसको भी काफ़ी ज़्यादा चोटें लगी है तो वो जल्दी से तो आ नहीं पाएगा। Franklin, ये पिंजरा कहाँ से खुलता है ये तो बताओ मुझे, जिससे मैं जल्दी से तुम्हें आज़ाद कर दूँ यहाँ। अरे गोजो, मुझे नहीं पता ये पिंजरा कहाँ से खुलता है, लेकिन मैं ये गारंटी से बोल सकता हूँ कि हेल लॉर्ड अभी तक मरा नहीं होगा। इसी तरीके से उसने मुझे चकमे में रखा था और शायद तुझे भी वो ऐसे ही चकमे में रखने वाला है। तुम यहाँ से निकल जाओ, वरना तुम भी मेरी तरह फंस जाओगे। अरे ये क्या हो गया? यहाँ पर कुछ तो अलग है। अरे देखो गोजो, तुम्हारे पीछे देखो, तुम्हारे पीछे वो आ गया है। जल्दी से यहाँ से निकलो और बचो यहाँ से। अरे अरे कोई तो नहीं है यहाँ पर। अरे लग गई रे, बहुत ही ज़ोर की चोट लगी है। अरे ये क्या, मैं पिंजरे के अंदर इन लोहों की सरियों के पार आर पार हो गया। मुझे काफ़ी ज़्यादा चोट लग गई है। अरे मैं तो बेहोश होने वाला हूँ।
तुम लोग बहुत ही बेवकूफ़ होते हो। सुना ना Franklin, जिस तरह मैंने तुम्हें हराया था ठीक उसी तरीके से मैंने तुम्हारे दोस्त गोजो सातोरू को भी हरा दिया। हा हा हा, बड़ा मज़ा आया इसमें मुझे।
HELL LORD, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। तुमने मेरे दोस्त गोजो सातोरू को पीछे से वार करके हराया है। जिस तरीके से तुमने मुझे हराया था, ठीक उसी तरीके से ये ऐसा कायर लोग करते हैं। ये तुम तो जानते ही हो और मैं नहीं मानता कि इस दुनिया में तुमसे बड़ा कायर कोई पैदा होगा। अगर इस दुनिया में कायरों की लाइन गिनी जाएगी तो उसमें तुम सबसे पहले होने वाले हो। और हाँ, ये बात याद रखना, हमारी टीम में और भी बहुत सारे मेंबर आने के लिए।
अरे अब आधे घंटे से ज़्यादा वक्त हो चुका है और गोजो सातोरू की कोई खबर नहीं है और ना ही Franklin यहाँ पर आया है। मुझे लगता है कि गोजो सातोरू भी Franklin की तरह ही कैद में जा चुका है। अब उनको छुड़ाने का सिर्फ एक ही तरीका है, वो है हमारे HEAVEN LORD. अब HEAVEN LORD के पास मुझे जाना ही होगा और उसको ये सारी बातें बतानी होंगी, तभी HEAVEN LORD यहाँ पर आएंगे और हमारी मदद करेंगे। लेकिन HEAVEN LORD को आखिरकार मैं ढूंढूं कहाँ, ये मुझे समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि HEAVEN LORD कभी भी एक जगह नहीं डटते हैं। एक काम करता हूँ, पहले मुझे जाना होगा लॉस सैंटोस की सबसे ऊंची इमारत पर, और सबसे ऊंची इमारत कौन सी है उसका भी पता लगा ही लेंगे आज। वैसे तो शायद तक लॉस सैंटोस की जो सबसे ऊंची बिल्डिंग है उसका नाम मेज बैंक है, शायद वो ही होगी लॉस सैंटोस की सबसे ऊंची बिल्डिंग। अब मैं जाता हूँ यहाँ पर, काफ़ी ज़्यादा वक्त हो चुका है और अब मुझे नहीं लगता उन दोनों में से कोई भी यहाँ पर बचकर आ पाएगा। तो फटाफट जाता हूँ लॉस सैंटोस की सबसे ऊंची बिल्डिंग पर और वहाँ से मैं चारों तरफ नज़र रख पाऊँगा कि HEAVEN LORD कहाँ हो सकते हैं। और HEAVEN LORD मिल गए तो ये सारी प्रॉब्लम का समाधान हो ही जाएगा आज की आज। देखते हैं क्या होने वाला है। और गाइस ये लो, मैं पहुंच गया मेज बैंक की बिल्डिंग पर और ये लॉस सैंटोस की सबसे बड़ी बिल्डिंग है जैसा कि मैंने कहा था। और यहाँ पर मुझे कोई दिखाई दे रहा है, अरे ये कोई और नहीं बल्कि हमारी HEAVEN LORD है। HEAVEN LORD, यहाँ पर एक बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम हो गई है।
और ऐसी क्या प्रॉब्लम हो गई है जो तुम मुझसे मिलने आए हो? मैं काफ़ी ज़्यादा परेशान रहता हूँ, जल्दी बताओ मुझको, आखिर प्रॉब्लम है तो है क्या? कुछ तो बोलो लूसीफर, क्या तुम्हारी जबान काट दी गई है क्या? कुछ बोलो ना, जल्दी बोलो रे मेरे दोस्त लूसीफर।
अरे सर, बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम हो चुकी है। आप हेल लॉर्ड को तो जानते ही होंगे, उसने धोखे से हमारे दोस्त Franklin को पकड़ लिया है। फिर हमने Franklin को बचाने के लिए गोजो सातोरू को भेजा, लेकिन वो भी नहीं आया है और उसको भी आधे घंटे से ज़्यादा हो चुका है। और उसने मुझसे कहा था अगर मैं आधे घंटे में ना आऊँ तो ये खबर HEAVEN LORD को दे देना। और फिर मैं आ गया आपके पास ये बताने के लिए आखिर क्या हुआ था। अब सर आप प्लीज़ उन दोनों को बचा लीजिए। HEAVEN LORD मैं आपसे भीख माँगता हूँ, उन दोनों को बचा लीजिए।
अरे इसमें भीख मांगने जैसी वाली कौन सी बात है? मैं तुम्हारा HEAVEN LORD हूँ और मेरा तो काम ही यही है लोगों को बचाना, और तुम तो मेरे अपने हो तो मैं तुम सब लोगों को ज़रूर बचाऊँगा। आखिर वो HELL LORD का बच्चा मेरे दोस्तों और मेरे बच्चों को कैसे परेशान कर सकता है भला? मैं जाता हूँ। और गाइस अगर आप चाहते हो कि Franklin बच जाए और गोजो सातोरू बच जाए तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। जल्द ही मिलेंगे हम अगले एपिसोड में। धन्यवाद।